पहली बातिन संतों नहीं बताई कि परमात्मा ने बड़ी असीम देया करपा करकर हमको मनुष योनी प्रदान किये ये उसकी बड़ी देन है जो में प्राप्त है मनुष योनी एक ऐसी योनी है जिसमें परमात्माने में विवेग बुद्दी दिये कर्म करने की स्वाधिन्ता दिये बाकी 84 लाख योनिया बोग योनिया है बड़ी द्या करपा करकर हमें इश्वर ने ये मौका दिया और हमें इसका पूरा पूरा लाब उठाना चाहिए कहा है बड़े भाग्य मानुषतन पाव सुरुद्र लबसद ग्रन्तन गाव साधन दाम मौक्षकर द्वारा पाइन जहीं परलोक सवारा ऐसी मनुष योनि जो बड़े भाग्य से मिली है जिसके लिए देवतावी तरस्ते हैं क्योंकि मनुष योनि एक ऐसा साधन का शेत्र है मौक्ष का दर्वाजा है इसमें इपरमातम ने हमें विवेक बुद्दे दिया है कर्म करने का दिकार दिया है यदि हम चाहें पत्रशील हो उस परमपिता परमातमों को प्राप कर सकते हैं ये एक ऐसी योनि है इसके लिए देवता लोग भी तरस्ते हैं तो ऐसा अफसर इश्वन ने हमें दिया हमें इसका पूरा पूरा लाब उठाना चाहिए जितने संतमातम हुए जितने धर्म हुए जितने पंथ हुए सब ने मनुश्योंने की भूरी भूरी प्रिशंसा की है कभी जाजी ने कहाए कि कभीरा हर की भक्ति कर तज्विशारस चौच बार बार नहीं पाईए मानज जनम की माँच इस सेवक के गुर्देव कहा करते थे कि विशे वासना के अनंदी मित्या जरम बिगार मानज जरम गरीब ने फिर फिर कर ले हरी सुप्यार ऐसा सुंदर अक्सर में परमात्मा लिया हमारे महरश्यों ने मैं बताया कि चायाए आप ग्रस्तियों जासन्यासी आपको आदा गंटा प्याता संद्रावंध्रा अवश्ष करनी चाहिए यह दो समें इसुप कर दिए कि संदिया वंदना अवश करनी चाहिए हमारे देश में 99 प्रतिशन लोग ऐसे हैं जो परमात्मा को मानते हैं और अपने किसी ना किसी रख से परमात्मा की पूझा करते हैं बहुत से लोग तो आदा घंटे से जादा करते हैं यह दिम उनसे पूछें कि आपको इस पूझा का क्या लाब हुआ तो चार बात बताने के में खामोश हो जाते हैं पहली बात यह इश्वर का नाम लेना बहुत करते हैं हमारे देखा-देखिए और बच्चे करतें गाड़ फ्यरिंग है अच्छा है और आप इससे जादा क्या चाहते हैं अगर आम उनसे पूझें कि इस पूझा का आपको क्या लाब हुआ ऐसे बहुत से कम लोग होंगे जो कहेंगे हुआ इन संतों ने का कि हम एक तरी के से आप पूजा करेंगे तो आपको विशेश लाब होगा और उन्हें ऐसा तरीका बतलाया जिसे हर कोई अपना सके किसी भी मजब का मानने वाला हो किसी भी धर्म का नियाई हो अपने धर्म के मत पर चलते हुए कर सके एसी बात बतलाई और वह मैं आपके सामने रखूँगा हर मजब में दो प्रकार के वेक्ती हैं एक साकार पुजारी गूसे निराकार अब बहुत पराने जमाने से चले आ रहे हैं नई बात नहीं इनमें आपस में जगड़े भी होते हैं बाद विवाद भी होते हैं और लेकिन ये सब होते हुए आज तक दौनों काया में बात ऐसी है कि मनुष का सबाव कुछ पैसा ही है किसी को चेरे से प्यार होता है शकल से प्यार होता है मूर्ती से प्यार होता है अब कुछ लोगों वो शल्द से प्यार नहीं होता जिने शकल से प्यार होता है वो ऐसा गा का इन संतों ने दौनों के लिए रास्ता बताया जो साकार बुजारी हैं उनका सबसे उच्छा काम एक इस्ट का निश्चित करना अपनी आत्मा से पूछिए कि भगवान की ऐसी कौन सी मूरत है जिसमें भगवान की सबसे उची भावना डाल सकते हो सबसे प्यारी लगती हो है उसे अपना इसमाने उसी की पूजा करें उसी का ध्यान करें उसी को याद करें उसको कभी बदले रहें ऐसा नहीं कि आजआ प राम की पूजा करें करकश के परसो मा की अगर रोजूद बदलेंगे तो इसका मिशेष लाब नहीं होगा दरसल में पूजा का जो मकसद है वे चित की काक्रता प्राथ करना है और उससे उपर उठे तो मैं कहूंगा कि चित की विर्थियों का निरोध प्राथ करना ऐसी हालत जिसमें विचार शूनित आ जाए जब ही हो सकता है जब आपका एक इस्थ हो पूजा कैसे करें कुशा या कंबल का आसन हो दूप बत्ती अगर बत्ती जलाए साव सुत्री चादर बिची हो रात्री करस्त बदल कर बैठें अगर इश्नान नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं मुहाद दोकर सुख आसन से बैठें कल्पन गरें कि आपका इससे सहचरीर आपके सामने विद्धम है फिर कोई भक्ती बरावजन गाई है तो क्या होगा आपके वहर मुखी विचारों की दुनिया से मनट कर इश्वर की तरफ अपने इस्ट की तरफ लगेगा और फिर क्या हुआ है और इसके बाद जब आप ध्यान करेंगे तो ध्यान बनेगा पहले बाहर देखिये जब भ्यार की तरफ ध्यान बन गए उस पवित्र मूरत को अपने हिरने में उतारिये बठाईए बड़े प्यार से इतने प्यार से कि ना कोई दूसरा विचार रह जाये ना ख्याल हमारी आत्मा हमारे मन को देखती रहती है बताती रहती है कि हम क्या कर रहे हैं जब मन हड़ गाए तब प्यार से इसी मूर्तिपर जमाए फिर ना कोई विचार रहे गड़ा क्याल जब चेतन अवस्ता में लोटेंगे उसी के ध्यान में लोटेंगे और उस समय आपको बड़ी सुन्दर अनुभूती होगी आपका हिर्दय मस्तक अनंग से बर गया जितना मस्तक पर भारता में हलका हो गया यह है पूजा का तरीका जो इनसंत मात्मों ने बताया साकार पुजारियों के लिए अगर ऐसे पूजा करेंगे तो विशेश लाव होगा चित की एकाग्रता प्राप्त होगी शुशुप्ती की अवस्ता प्राप्त होगी और शुशुप्ती ते सहस समाधी में प्रिर्श पर जाएंगे दूसरे वो भाई हैं जो निराकार भगवार की उपासके पर मात्मा की मूर्ति को नहीं मानते वैं उनके नाम को चुने जो उनकी आत्मा को सबसे प्यारा लगता है कोई ना कोई नाम से तो याद करते ही होंगे हिंदु भई ओम नाम मुसरमात भई अल्ला सिख भई वागरो क्रिस्चिन भई क्राइस्ट ये बाड जो आपकी आत्मों को नाम प्यारा लगे उसे चुनिए बड़े प्यार से उसको पकड़िए उसी आसन पर बैठे सुख आस कभाश्ता बनाये और फिर ये क्यार करें आपका हृर्दे जो दुख्बबग करता है वो बीट होती है उसमें से ओम नाम निकल रहा है गयो जो नाम चुना है वह निकल रहा है हिर्दे ओम ओम कह रहा है जवान नहीं कहरा ही शोरू-श्रू में दिक्कत होती है तब मान सिक जाब कर सकते हैं ओम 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 धीरे धीरे ऐसी अवस्ता आती है आपको बस पस सुनाई देने लगता है कि हिर्दे से ओम की आवाज निकल रही है ऐसी हालत पैदा होती है ना कोई दूसरा विचार räहता निक हाल उसमें ऐसे अधनलीन हो जाते हैं अपना होश नहीं रहता है, अपने और आपसे गायब हो जाते रहे हैं विचार शुन नवस्ता फिर जब चेतन आवस्ता में आते हैं तो वोई नाम सुनते होते हैं फिर हमें एसास होता है बड़े अनंद का कि हमारा मस्तच अनुपम आनंद से बर गया वनी शान्ति मिले तो इन संतों ने ये तरीका पूजा का बतलाया यदि ऐसे पूजा करेंगे विशेश लाव होगा शित्की एकाग्रता प्राप्त होगी तो अभी एक बजान होगा बजान के साथ साथ सवी भाई भेन अपने अपने इस्ट की याद करेंगे अपने अपने परमात्मा का ध्यान करेंगे बिन देखे तिहारे मैं मर जाओंगी तेरी एक ही नजरिया मैं तर जाओंगी आजा पिया प्यारे दर्श दिखा जाओंगी मैं मूसा नहीं हूँ जो डर जाओंगी बिन देखे तिहारे मैं मर जाओंगी तिहारे मैं मर जाओंगी रीत तिहारे मैं मन में रखूंगी पूठेगा कोई मुकर जाओंगी बिन देखे तिहारे मैं मर जाओंगी दास गरीब की जो ली भरी है दास गरीब की जोली भरी है गागर नहीं हूँ जो भर जाऊंगी दिन देखे तिहारे मैं मर जाऊंगी तेरी एक ही नजरिया में तर जाऊंगी बिन देखे तिहारे मैं मर जाऊंगी जाऊंगी झाल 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 आप भी यदी छोड देंगे फिर कहां जाओंगा मैं आप भी यदी छोड़ देंगे फिर कहां जाओंगा मैं जन्म दुख से नाव कैसे पार कर पाऊंगा मैं जन्म दुख से नाव कैसे पार कर पाऊंगा मैं सब जगह मैंने भटक कर ली शरण प्रभु आपकी सब जगह मैंने भटक कर ली शरण प्रभु आपकी पार करना या न करना दोनों मर्जी आपकी पार करना या न करना दोनों मर्जी आपकी ए मेरे गुरु देव करुणा सिंधु करुणा कीजिये पार करना या न करना या न करना दोनों मर्जी आपकी ए मेरे गुरु देव करुणा सिंधु करुणा कीजिये पत्मा अत्मा तुई है तेरी इच्छा पोड़ो पत्मा पत्मा या न करना या न करुणा सिंधु करुणा अत्मा का या न करना या या न कर दोनों घ्जन सिंधु करुणा तेरी इच्छा पत्मा या न करुणा प्रभु मोरे अव गुण चितना धरो समदर्सी प्रभु नाम तिहारो चाहो तो पार करो प्रभु मोरे अव गुण चितना धरो प्रभु मोरे अव गुण चितना धरो एक नदिया एक न रिकाहाँ मेरो ही नीर भरो जब दो मिले एक बरान भाई जब दो मिले एक बरान भाई सुरसरे नाम पर्यो ओ प्रहो मारे अव गुण चितना घरो प्रहो मारे अव गुण चितना घरो इक लोहा पूजा मेरा ख्यो प्रहो मारे अव गुण चितना घरो प्रहो मारे अव गुण चितना घरो अव गुण चितना घरो अवत सुर्शाम जगरो अव कि बार मोहि पार लागावो अव कि बार मोहि पार लागावो नहीं प्रण जात टरो ओ प्रहो मारे अव गुण चितना घरो प्रहो मारे